हेलो दोस्तों, मेरा नाम विजय। दोस्तों ये मेरे पास में xiaomi का एकदम लेटेस्ट तड़कता भड़कता Redmi K forty S smartphone जो कहता है स्नैपड्रैगन के Flagship eight seventy processor के साथ में। दोस्तों यहाँ पे Xiaomi K forty S ठीक उस टाइम में चाइना में लॉन्च हुआ था जब इंडिया में Redmi eleven Pro Plus launch हुआ था और दोनों ही phones almost same price carry करते हैं। यहाँ पे K forty S even cheaper है, चाइना में लॉन्च हुआ है एटीन हंड्रेड युआन का, जो कि कन्वर्ट होते हैं रफली twenty thousand to twenty one thousand Indian rupee. ऐसे में क्या ये phone Redmi Note eleven Pro Plus से बेहतर है और क्या इंडिया में लॉन्च होने वाला या होना चाहिए था, सारी ही चीजें दोस्तों आगे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे unboxing और फुल रिव्यू के साथ में। तो वीडियो बिल्कुल एंड तक बने रहिएगा। And having said that, let's get started. दोस्तों ये है बॉक्स के फोर्टी गेमिंग का और बॉक्स को ओपन करते ही ना काफ़ी यूजुअल सी हमें पैकिंग देखने के लिए मिल जाएगी, जहां पे ऑफ कोर्स चार्जर मिलने वाला है because box है मोटा तगड़ा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें एक लिड देखने के लिए मिल जाती है जहाँ पे इस फोन का कवर होने वाला है I guess. तो जी हाँ, यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट केस देखने के लिए मिल जाता है, बहुत ही कम पेपर वर्क देखने के लिए मिल जाते हैं और एक सिम इजेक्टर टूल। उसके बाद यहाँ पे सड़सठ वॉट का फास्ट चार्जर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि xiaomi claim करता है कि अड़तीस मिनट में पैंतालीस सौ मिली एम्प आवर की इस फोन की बैटरी को चार्ज कर देगा। और डेफिनेटली यहाँ पे टाइप सी वाली आ, केबल हमें देखने के लिए मिल जाती है इस फोन के साथ। सबसे पहले दोस्तों Redmi K forty S के डिजाइन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे एक बहुत ही स्लिम डिजाइन हमें देखने के लिए मिल जाती है, जहाँ पे सेवन पॉइंट सेवन मिलीमीटर की थिकनेस है इस फोन की, आता है एक सौ पचानवे ग्राम के वेट के साथ में। पीछे की साइड यहाँ पे हमें प्लास्टिक देखने के लिए मिल जाती है which looks like glass, और यहाँ पे फ्रंट साइड में भी हमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन देखने के लिए मिल जाती है। ये फोन दोस्तों Redmi Note eleven Pro Plus से स्लिम है, वो यहाँ पे एट पॉइंट वन मिलीमीटर की थिकनेस के साथ में आता है और ज़्यादा लाइट वेट भी है। एक सौ पचानवे ग्राम की इसकी वेट निकल के आ रही है which is much lighter than the two hundred gram of Redmi Note eleven Pro Plus। तो यहाँ पे बहुत ही एक अच्छी डिज़ाइन है। इवन जो यहाँ पे कैमरा का डिज़ाइन है बैक साइड में बहुत ही ज़्यादा यूनिक और एंटीक सा लगता है। तो डिज़ाइन यहाँ पे बहुत प्यारी रखी गई है और फिंगरप्रिंट स्कैनर की दोस्तों पोजीशन यहाँ पे राइट साइड में रखी गई है। तो पावर बटन यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर को इंटेग्रेट करता है और बहुत ही फास्ट अनलॉक कर देता है। हार्डली यहाँ पे कोई भी मिसमैच देखने के लिए मिलता है। और जो फेस अनलॉक है ना इस फोन का वो लेस सिक्योर है डेफिनेटली because camera को यूज़ करता है, लेकिन बहुत ज़्यादा फास्ट है। मतलब फ़ोन लॉक स्क्रीन भी दिखाएगा आपको और इमीडिएटली ओपन कर देगा। दोस्तों बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में ना, तो यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस हूँ। यहाँ पे हमें एमोलेड ई फोर डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। एक six point six seven inches का पैनल है और यहाँ पे आता है थर्टीन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ में। तो मतलब बहुत ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले है ये। डार्क मोड में अगर डालते हैं तो मतलब ब्लैक्स बहुत ज़्यादा अच्छे निकल के आते हैं और एक वन ट्वेंटी हर्ट्ज की डिस्प्ले है तो बहुत ज़्यादा फास्ट है, combined with the Snapdragon eight seventy processor. दोस्तों यहाँ पे कमाल धमाल परफॉर्मेंस निकल के आ जा रही है। जहाँ पे मैं आपको गीकबेंच स्कोर दिखाता हूँ, आप यहाँ पे अमेज हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर की नाइन नाइंटी फोर का सिंगल कोर में स्कोर निकल के आया है, जो कि ऑलमोस्ट मैच करता है स्नैपड्रैगन एट एटी एट प्रोसेसर को। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं मल्टी कोर की, तो थ्री टू नाइन टू निकल के आया है। बहुत ही प्यारे स्कोर्स निकल के आ रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे Performance day to day life में बिल्कुल एकदम चुम्मा निकल के आ रही है। और antutu scores आप यहाँ पे देख सकते हैं सिक्सटी एट थाउजेंड का antutu score निकल के आया है। और antutu score ना दोस्तों एक बहुत ही हैवी टेस्ट रहता है, उसके बाद डिवाइसेस बहुत ज़्यादा हीट हो जाते हैं, यहाँ पे मोस्ट ऑफ the devices यहाँ पे फोर्टी फाइव तक चले जाते हैं। ये फोन दोस्तों थर्टी एट के अंदर अंदर रहता है और मतलब फोर्टी भी टच नहीं करता है, तो एकदम कमाल बात है, एकदम स्नैपी Flagship एक्सपीरियंस देखने के लिए मिल जाता है। Much better than the Snapdragon six ninety five five G on the यहाँ पे Redmi Note eleven Pro Plus। तो ये फ़ोन दोस्तों इंडिया में क्यों नहीं लॉन्च हुआ? Because come price में आता है उस फ़ोन के कंपैरिजन में और मच बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड कराता है हमें। इवन दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कैमरा की, तो यहाँ पे I M X five eight two sensor देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एक अड़तालीस मेगापिक्सल का सेंसर है, along with eight megapixel wide and two megapixel macro. इन दोनों सेंसर्स की बात नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं है, लेकिन प्राइमरी सेंसर यहाँ पे डे लाइट में काफ़ी अच्छी इमेजेस निकाल के दे देता है और नाइट में भी यहाँ पे बहुत अच्छी इमेजेस निकल के आ जाती है सेंसर के साथ में। इमेजेस काफ़ी क्रिस्प निकल के आ रही है एज you can see. और अगर अड़तालीस मेगापिक्सल में स्विच करते हैं, डिटेलिंग बहुत ज़्यादा निकल के आ रही है, सैचुरेशन भी बहुत अच्छा रखा गया है यहाँ पे और कलर बैलेंस अच्छे से मैनेज कर लेता है। फ्रंट कैमरा भी दोस्तों यहाँ पे अच्छा रखा गया है, जहाँ पे हमें एक बीस मेगापिक्सल का सेंसर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि मोस्ट ऑफ the times अच्छी इमेजेस निकाल के देता है। मैं यहाँ पे ब्यूटिफिकेशन ऑफ कर देता हूँ जब भी मैं फ़ोन को यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे एक्सपोजर का थोड़ा सा इशू नज़र आ रहा है, जैसे कि xiaomi के और भी फ़ोन्स के साथ में नज़र आता है फ्रंट कैमरा में, जहाँ पे पीछे का जो सब्जेक्ट रहता है वो वॉश्ड आउट हो जाता है कई बार। उसके अलावा यहाँ पे दोस्तों कैमरा सेटअप बहुत ज़्यादा अच्छा है। कंपेयर करते हैं अगर Redmi Note eleven Pro Plus से, तो यहाँ पे कड़ी टक्कर दे देगा उस फोन को। कंसीडरिंग कि वहाँ पे एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा है, उसमें डिटेलिंग थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन कलर्स यहाँ पे इस फोन के भी बहुत ज़्यादा अच्छे निकल के आ रहे हैं। दोस्तों अगर बात करते हैं सॉफ्टवेयर की, तो ये फ़ोन लॉन्च होता है सीधा एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ में, compare to the eleven Pro Plus जो कि आता है एंड्रॉइड इलेवन के साथ में, और मैक्सिमम एक अपडेट उसको देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे मे बी हमें एंड्रॉइड थर्टीन भी देखने के लिए मिल सकता है। आता है latest M I U I thirteen के साथ में, जो कि एक काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड U S O S है, और यहाँ पे सारी इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हमें देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। यहाँ पे दोस्तों आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, बहुत सारे कस्टमाइजेशंस अवेलेबल हैं। उसके बाद दोस्तों रिफ्रेश रेट आप एडजस्ट करते कर सकते हैं सेटिंग्स में जाके, जहाँ पे कस्टम अगर आप सिलेक्ट करते हैं सिक्सटी और वन ट्वेंटी हर्ट्ज के बीच में रिफ्रेश रेट आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा ही बहुत सारे xiaomi के आ, हमें फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं M I U I thirteen के साथ में। थोड़ी बहुत नई विजेट्स भी ऐड करी गई है। काफ़ी एक अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे निकल के आ रहा है M I U I thirteen. दोस्तों बात करते हैं अगर बैटरी लाइफ के बारे में, तो यहाँ पे forty five hundred milli amp hour की बैटरी नजर आ जाती है हमें इस फोन के साथ में with sixty seven watt fast charging. यहाँ पे उसको xiaomi claim करता है कि थर्टी एट मिनट्स में फोन फुली चार्ज हो जाता है, लेकिन मेरी टेस्टिंग में अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी फाइव मिनट्स में ये फोन फुली चार्ज हो गया from zero to hundred percent, which is very great. We don't need one twenty Watt fast charging जो कि एकदम फुली चार्ज कर देगी पंद्रह बीस मिनट में। हम थोड़ा सा देर रुक सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट हमें यहाँ पे प्राइस अच्छा देखने के लिए मिल रहा है इस फ़ोन का, जो कि स्टार्ट होता है from twenty to twenty one thousand Indian rupees for the one twenty eight G B variant. तो एक काफ़ी अच्छा प्राइस फ़ोन है। अगर इस प्राइस में इंडिया में आता है ना तो मतलब कोई भी कॉम्पिटिशन को उधेड़ के फेंक देगा। इवन redmi के ही खुद के फ़ोन्स जो है ना उनसे भी ज़्यादा अच्छा निकल के आ जाएगा ये वाला phone Redmi K forty S. Poco के किसी नाम से भी आ सकता है, because बहुत बार हमें देखने के लिए मिला है कि redmi के फ़ोन्स पोको बन के आ जाते हैं। कुछ और चीज़ दोस्तों यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा कि I R blaster हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन three point five millimetre headphone jack नहीं देखने के लिए मिलता है, which is there on the Redmi Note eleven Pro Plus। यहाँ पे दोस्तों हमें स्प्लैश रेजिस्टेंसी भी देखने के लिए मिल जाती है। और अगर सिम कार्ड ट्रे की बात करें तो यहाँ पे दो नैनो सिम कार्ड लगा सकते हैं, माइक्रो एस डी कार्ड आप यहाँ पे नहीं लगा सकते हैं। ओवरऑल दोस्तों मैं एंडिंग लाइंस में यही बोलना चाहूँगा कि एक बहुत ही बैलेंस्ड फ़ोन है और अगर इस प्राइस में इंडिया में आता है तो मतलब बेस्ट पिक रहेगा in terms of performance, in terms of camera, और डिज़ाइन भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी रखी गई है। बैटरी लाइफ तो हमें नॉर्मली फुल डे आजकल सारी फोन्स में देखने के लिए मिल रही है, नो कंप्लेंट्स अबाउट that. दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, और फिर मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में।